नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, वाहेगुरु जी दा खालसा, वाहेगुरु जी दी फतेह। तैयारी आपकी कैसी चल रही है वो तो आपके कमेंटों से पता चल ही जाता है। दो दिन का गैप आ गया अब की बार, एक तो शनिवार की वजह से, कल देशनोक चले गए थे इस वजह से थोड़ा सा गैप आ गया, कोई बात नहीं, अपना हो जाएगा आराम से। आज हमें पढ़नी, हम चार अध्याय पढ़ चुके हैं। आज जो हमें पढ़ना है वो है आपनो अध्याय ए, साइज ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ए ध या ये अध्याय फाइव कहां से कहां तक है। इसमें अगर हम देखें तो मुख्य धारा जो है वो छिहत्तर से निवासी तक हो जाएगी। ठीक है, अध्याय कितना है? पांच नंबर। पांच में क्या है? कौन सा? नगर पालिका। चार में थी संपत्ति, चार शब्द थे संपत्ति में, वैसे संपत्ति और वित्त और नगर पालिका निधि, यानी इसमें चर्चा है वित्त और निधि। निधि को मतलब खजानो ही वह एक प्रकार, यानी राज्य वित्त, वित्त के बारे में, नगरपालिका का वित्त और नगरपालिका का निधि, यानी वित्त पिसा की बात है। पांच पैसा, पांच नंबर में पैसों की बातें हैं। यानी अब आपा एक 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 करके आंगो पढ़ांगा। इन्हें भी आपा अनुच्छेदान तीन पार्टा में बांट सका अगर चावा तो। पहले पोत शुरू होगा छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर। सबसे पहले तीन अनुच्छेद एक जगह आएंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जिक्र है बापूजी के पैसे की। आप नगरपालिका हो, आपको पैसे कौन देगा? आप नगरपालिका, आपको पैसे आपका पिताजी देंगे, आपके पिताजी मतलब राज्य सरकार। यहां इन तीनों के अंदर राज्य वित्त, राज्य वित्त ही तो नगरपालिका को पैसे देगा। नगरपालिका निधि में पैसे कौन भेजेगा? नगरपालिका निधि का जिक्र तो 79 में होगा। ये तीन जो है वो राज्य की बातें हैं कि राज्य वित्त आयोग होगा, वित्त आयोग की क्रियान्वयन होगा कैसे, और वित्त आयोग कैसे सहायता करेगा। यानी वित्त आयोग, वित्त आयोग का क्रियान्वयन, वित्त आयोग का सहायता, बस। यानी वित्त पांच में पैसे का जिक्र है, पैसे का मतलब वित्त है। वित्त छिहत्तर से शुरू होगा, छिहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, तीनों के अंदर ही राज्य की जिक्र है कि राज्य का वित्त आयोग, वित्त आयोग कैसे करेगा क्रियान्वयन और कैसे सहायता। बस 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 गुरुजी बस। चलो पहले लिखो अध्याय पांच, हेडिंग डालो अध्याय पांच। पहले हम तीन धारा पढ़ेंगे फिर आगे वाली पढ़ेंगे, आराम से याद हो जाएगी। अध्याय पांच धारा छिहत्तर से, अध्याय पांच धारा छिहत्तर से निवासी। Sir what is in it, इसके अंदर क्या है? नगर पालिका वित्त व नगर पालिका निधि। इसके अंदर है नगर पालिका वित्त व नगर पालिका निधि।
ठट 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 ठट, ठीक है, हाँ सर ठीक है, लिखो। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया, आ धारा और अनुच्छेद याद रहे। सबसे पहले जिक्र किया मैंने धारा छिहत्तर का, तो सबसे पहले बापूजी के पिसाएंगे, बापूजी पिसा भेजेगा कि नहीं थाने, यानी थे नगर पालिका हो, बापूजी का मतलब राज्य वित्त आयोग, वहां से आएगा। तो छिहत्तर में जिक्र है राज्य वित्त आयोग का, राज्य वित्त आयोग का। आपको पता है समय समय पर वित्त आयोग बनते रहते हैं, वित्त आयोग कहते रहते हैं कि नगर पालिका ने इतना दो, इतना परसेंट दो, साढ़े सात दो, सात पॉइंट इतना दो, वो बार बार बनता शुरू में दो चालू है यार, सात तक पहुंच गया। तो नगर पालिका ने राज्य वित्त आयोग जो है वो टाइम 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 पर पॉकेट मनी भेजतो रहे। वो ये राज्य वित्त आयोग, यानी राज्य वित्त आयोग नगर पालिका की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करता रहता है, चेक करते रहेगो कि यहाँ के की। तो राज्य सरकार के लिए जाने वाले कर जो टैक्स है, शुल्क आदि को नगर पालिका के बीच विभाजित करोगे, यानी जितना रुपया आओगा आपको नहीं सो नगर पालिका नहीं दे देगो, भी पंचायत ने भी देना पड़ेगा भी, वो तो खजानो है, सो गलो तो कहेगा खजानो खाली हो गयो, तो खजानो खाली कद होएगो, जद की पंचायत में रुपया भेज देंगा, प्रत्येक पंचायत ने भी मिले, नगर पालिका ने मिले, नगर परिषद ने मिले, नगर निगम ने मिले, तो वो पर टाइम टू टाइम एक फिक्स डिसाइड है कि इतने पैसे ही भेजांगा, पॉकेट मनी आपके इतनी ही आएगी, यानी राज्य आपकी संचित निधियों और सहायता करतो रहेगो। आ बात कितना अनुच्छेद के अंदर है, सॉरी कितना धारा के अंदर है, आ धारा छिहत्तर, यानी सबसे पहले बताए शुद्ध प्राप्ति की वेरी, जैसे राज्य टैक्स इकट्ठा कर रहा है, इकट्ठा करने में उसके पैसे लग गए दस परसेंट, नब्बे बचा, नब्बे में से भेजेगा, समझ गया, समझ गया आगे कौन से जा सहायता अनुदान मंजूरी और राज्य वित्त आयोग ही करेगा। लिखो बात आ गई राज्य वित्त आयोग है, बस इजी सा काम है। छिहत्तर सतहत्तर अठहत्तर लिखो, लिखो राज्य वित्त आयोग, वित्त आयोग, राज्य वित्त आयोग नगरपालिका की, पालिका की, नगरपालिका की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करेगा, स्थिति का पुनरावलोकन करेगा। एकदम इजी है, तो एकदम इजी है। राज्य संचित निधि से, राज्य संचित निधि से, संचित निधि से नगरपालिकाओं के बीच विभाजित करेगा, नगरपालिकाओं को सहायता अनुदान करेगा, पालिका को सहायता व अनुदान। अनुदान को मतलब क्या है? अनुदान को मतलब दान ही है, कभी पाछा कौन लिया ए पाछा लिया वो है। लिख लियो छिंतर। अब क्या है, धारा छिंतर बता दी कि राज्य वित्त आयोग होगो और वित्त आयोग जो है वो काम करे लो, ठीक है। आ जाओ धारा स्तंतर, छिंतर स्तंतर अठंतर तीनों एक ही चीजा है, ठीक है। इसमें क्या करेगा कि राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों का क्रियान्वयन, यानी लिखो राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों का क्रियान्वयन, का क्रियान्वयन कितने में स्तंतर। राज्य सरकार राज्य वित्त आयोग की जो की सिफारिश देगो बिंगो क्रियान्वयन होगो कि हाँ भाई ठीक है इतना परसेंट में भेज दियागा, वो चीज इसके अंदर है। स्तंतर में वित्त आयोग, वित्त आयोग राज्य सरकार क्रियान्वयन, और अठंतर में वित्त आयोग सहायता। छिंतर स्तंतर अठंतर, स्तंतर अठंतर उनहत्तर, कौन सा ज्यादा है लिखो इसके अंदर लिखो। वार्षिक योजना बनेगी, योजना के तहत भेजा जाएगा, क्रियान्वयन के लिए जो अनुदान होगा वो लिखो। राज्य सरकार, इसके अंदर लिखो राज्य सरकार, आज धारा पांच आप कंप्लीट करांगा टाबरो। राज्य सरकार राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों का क्रियान्वयन करेगी। राज्य सरकार राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों का क्रियान्वयन करेगी। अब देखो क्या बात बताई यार, कितनो इजी है। देखो मैंने क्या बताया, छिहत्तर सतहत्तर अठहत्तर, बहुत इजी है टावरो, बहुत इजी है। देखो स्तंतर में बतायो कि रुपया को जिक्र है पांचवें में वित्त, वित्त आयोग सिफारिश करेगा, राज्य सरकार उसका क्रियान्वयन करेगी। वित्त यानी थार पीसा मिलेगा, पीसा सिफारिश वगैरह होगी, क्रियान्वयन होगा। फिर क्या होगा, फिर थाने सहायता मिलेगी अठहत्तर में, यानी राज्य सरकार जो है वो वित्तीय सहायता। लिखो धारा अठहत्तर, तीनों एक ही संबंधित है, धारा अठहत्तर। बस लिखता जाओ सागे सागे, टाइम खराब कौन करना आप लिखो राज्य सरकार से वित्तीय सहायता, राज्य सरकार से वित्तीय सहायता।
लगभग 10 से 15 हजार बच्चे मेरे पास ऐसे हैं जो ईओ की तैयारी सीरियसली कर रहे हैं, क्योंकि हमें तो पता चल जाता है कितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं जो चाहे अपलोड डालो मैं वीडियो, चाहे वैसे डालो, दस हजार तक तो आराम से पूरा पढ़ते हैं बच्चे, और लगभग 10 से 15 हजार बच्चे अच्छी तैयारी कर रहे हैं। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जब आप ईओ लगोगे और आप मुझसे मिलने आओगे, मिलन तो आओगे भी, अहंकार तो होगा ना, अहंकार जायज है, अहंकार मुझे अहंकार है, अहंकार वह अहम है, अहम होगा, आप मिलने आओगे अच्छा लगेगा। तो लगो तैयारी के लगे रहो, हम इसीलिए मेहनत कर रहे हैं क्योंकि आपकी सही तरीके से आपके कमेंट और आपका वेट रहता है कि सर डालो, हमें समझ में आ रहा है, तो फिर हम क्यों नहीं डालेंगे। लिखो, राज्य सरकार, राज्य सरकार समय समय पर नगरपालिका को पर नगरपालिका को अनुदान का मतलब दान है एक प्रकार को, ठीक है, अनुदान या वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। को अनुदान व वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। अरे वाह। छिंतर स्तंतर अठंतर, छिंतर में राज्य वित्त आयोग, वित्त आयोग सिफारिश होगा राज्य सरकार और सहायता करेगी। छिंतर स्तंतर अठंतर, इतनी बात पल्ले पड़ गई ये गुरुजी बहुत अच्छी थी हमारे तो पल्ले पड़ गई, इतनी जोर की तो कभी पड़ेड़ी को नहीं थे। आ कहता रहे करो मन बेरे में एक शौक समझाओ, लेकिन फिर भी थे कहता रहो नहीं, एक मोटिवेशन मिले। अब देखो कि छिंतर स्तंतर अठंतर में किंगी कोई समस्या को नहीं। छिंतर सतंतर अठंतर मैं आ मानू कि तीनों समझ में आ गई था कि पांच में वित्त है, पांच में वित्त को मतलब छिंतर से शुरू है, तो ये तो है बापूजी, बापूजी गो अकाउंट है, सिफारिश होगी माताजी की, और यह कहा गया है कि बच्चे को समय समय पर सहायता मिलेगी। लेकिन बच्चा बैठा है यहां तारानगर में, बापूजी है नागौर से, तो फिर बापूजी कहेंगे तू भी कोई अकाउंट उकाउंट है कि तेरो, तो बी खातर चीज शुरू होगी 79 से, यानी नगरपालिका निधि, यानी एक तरीका नगरपालिका को अकाउंट है। ये तो राज्य की बातें थी। अब आ जाओ बच्चे के पास, और उस अकाउंट को कैसे वो उपयोग करेगा, क्या गट्ठे गट्ठे उपयोग करेगा, क्या बीड़ी पीऊंगा, एक किताब लाऊंगा, एक सुभाष जी आ चेटक किताब लाऊंगा, हिस्ट्री आ रही नहीं आ रही है बा, एक बा लाऊंगा, अलग अलग अकाउंट भी होगा। यानी एक तो अकाउंट होगा नगरपालिका निधि का मतलब अकाउंट, फिर नगरपालिका उसका उपयोग करेगी, लेकिन उपयोग जब भी करेगी जब बजट पेश हुएगो, बजट के प्रावधान के बाद में ही उपयोग, बजट के बाद ही उपयोग कर पाएगी। लेकिन कोई इमरजेंसी, रात में पेट दर्द हो गयो, इमरजेंसी हो गयो, तो जरूरी को नहीं कि बजट में बात चीज हुए। जी हाँ, मान लो अचानक डेंगू फैल गयो, अब बजट में जरूरी थोड़ी है कि हर साल डेंगू आएगा इतने रुपए, हर साल कोरोना आएगा, बेरो थोड़ी हो भी। कोरोना आया, नगरपालिका ने बहुत सहायता की, लेकिन उस चीज का जिक्र थोड़ी था बजट के अंदर। तो कई बार इमरजेंसी में भी करनी पड़ जा, फिर कई बार दूर के कोई भाई ने लाना ले जाना, बिम भी रुपया खर्च करना पड़ जा। तो तिरासीम की सीमा बाहर अगर रुपया खर्च करना है तो फिर क्या चीज होगी। और आगे सबको खातर भी एक नियम है। गुरुजी की समझ में को नियम मार तो कौन नहीं आयो नहीं तो दोबारा लियो आपने आओ। छिंतर स्वतंत्र अठंतर समझ में आ गयो? हाँ गुरुजी छिंतर स्वतंत्र अठंतर तो हमारा समझ में आ गयो, मैं ऐसा मानता हूं, ठीक है। सॉरी, चलो शुरू करो। अब एसी कौन चलाई, अब चलाओ तो बढ़िया कौन लगा क्योंकि खर्चो ज्यादा लगा, ठीक है। देखो आओ पहले आपने धारा 79 में आओ और लिखो नगर पालिका निधि, ठीक है। देखो नगरपालिका निधि नाम से नगरपालिका की एक निधि होगी जिसमें नगरपालिका के जो कोई भी चीजें वसूल किया गया धन है वो जमा होगा, यानी एक प्रकार का ये अकाउंट है मेरे दोस्तों। नगर पर वो राज्य वित्त, राज्य को एक अकाउंट है, पापा जी को एक अकाउंट है, बेटा जी को एक अकाउंट है। पापा जी को अकाउंट छिहत्तर में है, बेटा जी को अकाउंट सेवेंटी नाइन के अंदर है, ठीक है। छिहत्तर सतहत्तर अठहत्तर, हाँ सेवेंटी नाइन, ठीक है। कौन समझ में आई अभी को नहीं है और देखो नगर पालिका रुपया जका है वो चेयरमैन ने कोई गड्डी चलाओगी कि जी हाँ पचास पचास करोड़ को बजट आया नगर पालिका को, पचास करोड़ जी हाँ चेयरमैन ने सीधी गड्डी बजाई कि गाड़ी आएगी उतार लियो रुपया, अकाउंट में भेजेगी सरकार, वो अकाउंट है ये सेवेंटी नाइन। और अब अकाउंटा में अलग अलग खर्चा सारा अलग अलग, कभी मैं निकासी अकाउंट में कितना रुपया है, जी हाँ जल निकासी व्यवस्था में कितना रुपया है, और लाइट आर अकाउंट में कितना रुपया है, बैंक अकाउंट में कितना रुपया है, अलग अलग। जैसे आप उपयोग कर रहे हो, आपको पैसे दिए सौ रुपये, उसमें से आपका डेली का खर्चा है कि चाय का इतना, बीड़ी का इतना, सिगरेट का इतना, पुस्तक का इतना, सबके अलग अलग अकाउंट, ताकि मेंटेन रहे कि किसमें कितने पैसे लग रहे हैं, कितने नहीं लग रहे, कितने में पैसे ज्यादा है, किसमें पैसे कम है। यानी अकाउंट भी एक प्रकार से दो भाग है, राजस्व लेखा यानी रेवेन्यू अकाउंट हुए और फिर पूंजी लेखा कैपिटल अकाउंट हुए। तो लिखो सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन में लिखो नगर पालिका निधि, लिखो नगर पालिका निधि के नाम से लिखो, लिखो नगरपालिका निधि के नाम से नगरपालिका का, नगरपालिका की एक निधि होगी, नगरपालिका निधि नाम से नगरपालिका की एक निधि होगी जिसमें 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 नगरपालिका द्वारा वसूल किए गए धन को जमा किया जाएगा, यानी नगरपालिका को अकाउंट हुए बोला जा थारा हाथ, ठीक है। अब जो अकाउंट है भाई 79 में क्या है, नगरपालिका का अकाउंट है, निधि का मतलब सीधी सी बात ये, ठीक है। अब है नगरपालिका को अकाउंट को उपयोग, जो भी धन है जितो भी आए मान लो पचास करोड़ पड़े, बीस करोड़ पड़े, ठीक हो गुरुजी इतना ही था तो और थाने के लागे दो लाख रुपया लादा नगर पालिका बावड़ो। तो इस अधिनियम में नियम और उपनियमों के अनुसार करें, यानी नियम बनेड़ा होगा बा नियमों के तहत ही अकाउंट रुपया निकाली जाएगा, यहाँ को नहीं निकाली जाएगा। थाने रुपया दिया है तो मांगो उपयोग करना वो एक तरीको है, ये सरकार सरकार एक एक रुपये की ही ध्यान रखे, गड़बड़ करनिया कर जा ले भाई बात है भी सामान तो ले मान लियो के नई नाली बनाई है, नाली बनाने में खर्चो लाग्यो एक लाख को, तो सेटिंग तो सारी हुए, एक लाख को खर्चो लाग्यो है और बिल कटा लिया दो लाख को, तो यहाँ हो सके, लेकिन फिर भी हर लिखना पड़ेगा दो लाख को। तो भाई बात है कि नगर पालिका का जो धन होएगा बिन उपयोग करने का एक नियम और उपनियम बनेड़ा होएगा, और जितो भी धन होएगा वो कौन से अकाउंट में होगा, वो 79 आर अकाउंट में होएगा। चलो लिखो अस्सी अस्सी क्या बतायो, 79 में नगर पालिका को एक निधि अकाउंट होएगा और अकाउंट के उपयोग को एक नियम होएगा, तो लिखो लिखो धारा अस्सी। देखो छिंतर स्वतंत्र अठंतर कोई मतलब कोई नहीं रखा आपने, एक मिनट, छिंतर स्वतंत्र अठंतर हो गयो, अठंतर के बाद आप आया 79 का नगर पालिका को एक अकाउंट होएगो, अकाउंट उपयोग को एक नियम होएगो, तो वो ये धारा अस्सी लिखो, धारा अस्सी नगरपालिका निधि का उपयोग, धारा अस्सी में लिखो नगरपालिका निधि उपयोग नियम लिखो। नगरपालिका, नगरपालिका लिखो नंबर बार बार क्या बोलेगा, नगरपालिका, नगरपालिका निधि में जमा धन का उपयोग, नगरपालिका, नगरपालिका निधि में जमा उपयोग, जमा धन का उपयोग इस अधिनियम के नियमों और उपनियमों के अनुसार करेगी। धन का उपयोग इस अधिनियम के नियम व उपनियमों के तहत उपयोग करेगी, उपयोग करेगी।
तो नियम उपनियम हो, ये देखो 79 एक अकाउंट हुएगो, अकाउंट को उपयोग को नियम हुएगो, और जब तक उपयोग नहीं हुएगो जब तक बजट में नहीं कर्यो जावेगो। यानी क्या थारा बजट आयो आपका लाइट लगवानी है थान दो करोड़ की, तो दो करोड़ थे यूज करो। यानी इक्यासी में क्या है, नगर पालिका निधि का उपयोग तब तक नहीं किया जाएगा जब तक बजट में उसका प्रावधान नहीं किया जाएगा। आहा लिखो कितो सोरो है यार, लिखो धारा इक्यासी, इतो सोरो के उसके गुरुजी हो रहे हैं, देख टुकड़ों में बांटो और इसको पढ़ो, कितना ही है, धाराएं वाराएं क्या है, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं मेरी जिंदगी में सिवाय किताब। देखो पहले लिखो इक्यासी, फिर कुछ बातें और करेंगे। इक्यासी लिखो, नगरपालिका निधि का उपयोग तब तक नहीं किया जाएगा, नगरपालिका निधि का उपयोग तब तक नहीं किया जाएगा जब तक बजट में इसका प्रावधान नहीं किया जाएगा। वाह क्या शायरी बन गई है। तो नगरपालिका निधि का उपयोग तब तक नहीं किया जाएगा जब तक बजट में इसका प्रावधान नहीं किया जाएगा। वाह लिखो, नगरपालिका निधि का उपयोग तब तक नहीं किया जाएगा जब तक बजट में इसका प्रावधान नहीं किया जाएगा। यानी बजट में अगर लिखेड़ो है और तो ही उपयोग होगा, बिल्कुल आ बात तो ठीक है। धारा इक्यासी में मान लो नगर पालिका गए ईओ की किंग सागे बिगड़ गई, जिया तिया सेटिंग करके ईओ किंग घर तुड़ा दियो, ठीक है, अरे ई भाईडन आई रीस हो गयो कोर्ट में और वो घर तुड़ा दियो बिंगो गलत। अब नगर पालिका आ कोनी के साहब गलती होगी मैं थारो घर तोड़ दियो, कोर्ट कहेगो रिपिया देगा, गलती नहीं। अब वह रिपिया खातर कोई बजट में थोड़ी लिखेड़ो है कहते कि कोई घर तुड़ा दियो बिंगा इतना रुपया कर दियो, बेरो थोड़ी कितना घर तुड़ाओगा, जरूर थोड़ी है। तो अगर इसो कोई मामलो आ गयो तो कोई जरूरी को नहीं कि बा बजट में हुए, यानी टैक्स वापसी, रिफंड, कोई टैक्स हो गयो या फिर कोई कर को वापस देनो है या कोई पेमेंट करनो है वापस से, मान लो कोई पेमेंट भी वापस करना है तो बजट पास थोड़ी करासी हर चीज। अब मान लो हमारे मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं और मुख्यमंत्री आओगा तुरंत नई सफाई वगैरह कोई रोड भी नहीं बनानी पड़ सके, भी खातर के दोबारा बजट में जासी। ए कुछ वह जका में कोई आपात स्थिति आ गई, मान लो बीमारी फैल गई भयंकर तरीकों, डेंगू फैल गई, तो क्या बजट में जरूरत थोड़ी, नगरपालिका अपने हिसाब से भी ऐसा कार्य कर सकती है, जरूरी नहीं है कि वो चीज बजट में हो। राज्य सरकार आदेश दे दे कोई काम को बिया सीधो तो भी हो सके, न्यायालय कोई आदेश दे दे, कोर्ट भी कोई आदेश दे दे, कह रहे के कर रखी हो थे लाइटा डंगू लगवा दो, तो बजट कोई जरूरी नहीं है, कोर्ट का आदेश है, कोर्ट माई बाप ही है, मानना पड़ेगा बिंगो। अब अचानक बाढ़ आ गई, बजट में थोड़ी पैसे है, बाढ़ आ गई थे सहायता करोगा, अब बजट में थोड़ी घटी आग लाग गई, नगर पालिका बजट पास कराओगे देखो आग लाग गई, आग बुझान जाओ, चार गाड़ी चाहिएगी, चार गाड़ी तुरंत में व्यवस्था का टुकड़ा जल्दी से बजट पास करो, बजट पास करना महीनों लाई जो ओला बन जाए सकड़ा। तो बी खातर की एक मानव जीवन की बात आ गई, जरूरी कोई बजट में हुए।
अब प्रत्येक की वेतन मजदूरी देनी है, बार बार हर महीने बजट पास कराओगे कि भी अब कल हमारे कर्मचारियों वेतन आठ लाख बने हैं, तो कुछ चीजों के लिए ये मैंने आपको बताए हैं, तो इनके लिए ये जो है इन पर ये धाराएं लागू नहीं होती है, वरना फिर बजट के अनुसार होगी। समझ गए? लिखो, ये लिखने की जरूरत नहीं, मैंने बोल दी, आप सीधे एक एक लाइन में लिखो तो अच्छी बात है। लिखो, अगर बात आ गई लोकहित, यानी कितने तक पहुंच गए हम, सेवेंटी नाइन, अस्सी, इक्यासी, अब आ गया आप बयासी के अंदर। बयासी में अगर कोई लोकहित को मामलो आ गया, कई बार ऐसा हो जाता है और तुरंत पैसा खर्च करना पड़ गया, तो राज्य सरकार ने लिखित आदेश के बाद पैसा खर्च किया जा सकता है। कोई कई, कई बार नगर पालिका आपके हिसाब या कह दे गुरुकुल बढ़िया चल रहे है, मैं गुरुकुल ने थाना नगर पालिका कह दे मैं जमीन देना चाहूं तो लोकहित है, कभी बच्चा बारू आ रहे, मैं कल्पना करिए या वह कोरी कल्पना करिए, कभी मैं आ चाहा का हॉस्टल बन जा और मैं थाने जमीन दिया, नगर पालिका कहते मैं फ्री जमीन दे रहा, तो वो राज्य सरकार पास कराओगी और बाद मिल जाएगी। वो लोकहित को काम है कि लोग आ रहे पढ़ रहे हैं। तो लिखो धारा बयासी, लिखो धारा बयासी, धारा बयासी। यदि लोकहित के मामले में, यदि लोकहित के मामले में तत्काल पैसा खर्च करना है, पैसा पैसा खर्च करना है, तो राज्य सरकार के सरकार के लिखित आदेशों के बाद आदेशों के बाद थे जिया ईओ बन जाओगा नहीं, जब मैं थाने कहूंगा यार करवाओ नहीं, जब तो मैं थाने ईओ लगाने लाग रहा हूं थे ईओ बनिए तार नगर आओगा आता ही मैं कहूंगा यार एक टाबरा खातर हॉस्टलियो मैं फ्री बना दूंगा, थे जमीन दे दो, फिर थे पास करवा देगा, बस वही लालच है मेरे तो। <laughs> लिखो पैसा खर्च किया जा सकता है, आदेशों के बाद पैसा खर्च किया जा सकता है, किया जा सकता है।
ठीक है सर, कहीं बोले यार थे, कहीं लिखा है, दोबारा बताओ। देखो दोबारा बता दें, अपने के रुपया लगे दूसरे बोलने। पहले हूं थाने बतायो कि छिंतर, छिंतर रा मायने राज्य वित्त आयोग रो चर्चा है। छिंतर रे बाद छिंतर बाद स्वतंत्र में क्रियान्वयन अठंतर सहायता, सहायता देनी है नगर पालिका ने जो भी छिंतर स्वतंत्र अठंतर। फिर आ गए हम 79 में नगर पालिका का एक अकाउंट होगा, छिंतर में राज्य वित्त आयोग है, नगर पालिका को एक अकाउंट होगा, अकाउंट उपयोग करसी कितना में 80, 80 के बाद 81 में का बजट में प्रावधान हो उसी जद्दी करसी, और 81 के बाद में 82 है कि कोई इमरजेंसी आ गई तो बिया भी कर सके। कट तक पहुंच गया 82 तक। अब 82 के बाद चला जाओ 12, यानी नगरपालिका सीमा के 12 भी पैसा खर्च करने की शक्ति है। किया कि मान लियो मार नगरपालिका क्षेत्र नहीं है, बीउ 12 कोई क्षेत्र आ रही है और बटा इतो कचरो हो रही है, क्या नगरपालिका सोचो कि ई कचरे ने आ तो एनर्जी है, कण कण में भगवान है तो इंगमा भी एनर्जी है, तो आ एनर्जी आपा करके काम में लेकर बिजली बना लिया। तो नगर पालिका की है वह राज्य सरकार अनुमति के बाद में कभी मैं इन बिजली बनाना चाहवा और कचरो पड़े मैं काम में ले लियांगा, कोई भी संसाधन काम में ले सके भी बजट पेश करवा गए। यानी धा, धारा 83 लिखो, धारा तिरासी, तिरासी के अंदर लिखो नगर पालिका के सीमा से बाहर, नगर पालिका के सीमा से बाहर, आज पूरा कराऊंगा धारा 5, क्योंकि दो दिन गए पा गए तो पूरा सुलटा दूं, हूं सुलटा दूं। लिखो सीमा से बाहर पैसा खर्च करने की, पैसा खर्च करने की नगर पालिका की शक्ति, नगर पालिका की शक्ति लिखो। इसी के अंदर लिखो राज्य सरकार के, राज्य सरकार के, राज्य सरकार के अनुमोदन यानी अनुमति, अनुमति लिख दो। राज्य सरकार की अनुमति के बाद, राज्य सरकार की अनुमति के बाद नगरपालिका अपनी बॉर्डर यानी अपनी सीमा से बाहर, राज्य सरकार की अनुमति के बाद नगरपालिका अपनी सीमाओं से बाहर भौतिक संपत्ति के निर्माण, भौतिक संपत्ति के निर्माण एवं रख रखाव के लिए पैसा खर्च कर सकती है। राज्य सरकार के अनुमोदन या अनुमति के बाद नगरपालिका अपनी सीमाओं से बाहर भौतिक संपत्ति का निर्माण एवं रख रखाव के लिए खर्च कर सकती है।
चौरासी में भी कोई विशेष बात को नहीं, घूम फिर के बाई बात है। क्या कोई विशेष कार्य है, कोई विशेष प्रयोजन के लिए राज्य सरकार नगर पालिका का उपयोग कोई अलग कार्य आ गयो करने के लिए नियम बना सकती है। ठीक है, कोई बात नहीं, बना दो, नगर पालिका है तो राज्य के अंडर ही तो है। लिखो तो धारा चौरासी, कोई विशेष बात नहीं है इसमें, लिखो धारा चौरासी, चौरासी के अंदर लिखो विशेष कार्य ब्रैकेट में प्रायोजन, विशेष कार्यों के लिए, विशेष कार्यों के लिए चौरासी के अंदर विशेष कार्यों के लिए, विशेष कार्यों के लिए, विशेष कार्यों के लिए राज्य सरकार नगरपालिका निधि का, नगरपालिका निधि का उपयोग, उपभोग कह सकते हैं, क्यों कह सकते हैं, एक ही बात, करने के लिए, करने के लिए नियम बना सकती है, नियम बना सकती है। ठीक है, चलो अट तक तो बात आ गई। अब आ जाओ पिचासी, दोबारा रिपीट मारू, मार दिया लास्ट में मार दिया। पिचासी, इतनी चीजा होगी। अब आके के हर चीज को रिकॉर्ड भी रखना है, लेखा यानी धारा पिचासी, यहाँ थोड़ी है जच्चा अट्ठा इतो कर दियो और अट्ठा बित्तो कर दियो और बाबो कदी हिसाब पूछ सके, यानी लेखाओं का प्रचलन, लेखाओं का प्रचलन, प्रचलन लिखो, लेखाओं का प्रचलन में लिखो, राज्य सरकार द्वारा बनाए गए नियमों के अधीन, राज्य सरकार द्वारा बनाए गए नियमों के अधीन लेखाओं का प्रचलन किया जाएगा। राज्य सरकार के बनाए गए नियमों अधीन अधीन लेखाओं का प्रचलन किया जाएगा।
ठीक है। अब देखो के 79 आप उपयोग करने लग गया इनको, दोबारा देखो, दोबारा बता दूं, एक मिनट रुको, बस पूरा होना रहे, बहुत सट, अरे क्या है, कुछ नहीं है, इससे ज्यादा कुछ नहीं, कहीं पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। कितने तक पहुंच गया आप? छियासी तक पहुंच गया कि एक मिनट, छियासी, देखो छियासी की है। अच्छा पहली थान वो बताना है, छिंतर स्वतंत्र अठहत्तर में कोई समस्या हो, राज्य वित्त आयोग क्रियान्वयन और सहायता। फिर आए 79 में नगर पालिका को एक खातो होएगो, खाते को उपयोग होएगो, उपयोग बजट के बाद होएगो, यानी 79 ने किए खातो, खाते को उपयोग 80, इक्यासी में बजट के बाद है, बयासी इमरजेंसी है तो कोई जरूरी को नहीं, तिरासी में सीमाओं बाहर बॉर्डरों बाहर जाके भी खर्चो कर सके, चौरासी में उपयोग का नियम होएगो, और पिचासी में होएगा बिंगो रिकॉर्ड रखना है। क्रम से दिमाग में सेट करना तभी धाराएं याद हो पाएगी। क्रम ही रहेगा, खातो बने और खाता में उपयोग है ओ है सीमाओं बाहर है ओ है, ठीक है। अब मान लो कि नगर पालिकाओं में थान बताया कि अलग अलग खातो बनेड़ो है, वो लाइट के खर्चा को खातो है, वो पानी के खर्चा को खातो है, ठीक है, वो पशुओं ने डालने को खातो है, भी पशुओं को इधर उधर एडजस्ट करना है, मरे हुए पशुओं होयो के के लाइट के खर्चे में टोटल जो अमाउंट आया था वो आया था बीस सी आर, बीस करोड़, ठीक है, और पानी आ रहा है आया दस करोड़, लेकिन सिचुएशन इसी बनी कि पानी आ रहा है में रुपया ज्यादा लग गया, पंद्रह सी आर लग गया, और लाइट आ रहा है खर्चो अब कर लग गया दस सी आर, तो दस सी आर में पड़िया है तो मैं इन्हें ट्रांसफर करया जा सके यार, तो रलाया ही हाथ दुपेगा, यानी कोई खातो इनने बिना है कि इल्ला खाता में ज्यादा है तो इल्ला खाता में ट्रांसफर कर, अरे बापू जी आपनो ही तो खातो यार, जच्चा भी ना कर सका आपा। वही बात है, लिखो छियासी, छियासी के अंदर लिखो धारा छियासी, लिखो अधिशेष यानी शेष बचा धन, अधिशेष यानी शेष बचा धन, ठीक है, धन का वितरण, वितरण इल्ला अकाउंट इल्ला मेरे इल्ला इल्ला लिखो, राज्य सरकार के निर्देश पर, लिखो राज्य सरकार के निर्देश पर नगरपालिका, राज्य सरकार के निर्देश पर नगरपालिका अधिशेष धन को अन्य खातों में एक बार के लिए हस्तांतरित कर सकती है, एक बार के लिए हस्तांतरण कर सकती है।
लेकिन कॉमर्शियल परियोजना लेखा में जमा अधिशेष यानी वाणिज्य परियोजना में जमा अधिशेष नगर पालिका निधि के सामान्य लेखा में अंतरित नहीं किया जाएगा। आप भी ध्यान रखियो, नोट लगा के लिखो, नोट लगा के लिखो इसी में, वाणिज्य परियोजना लेखा में जमा अधिशेष, वाणिज्य परियोजना में, वाणिज्य परियोजना लेखा में जमा अधिशेष नगर पालिका निधि के सामान्य लेखा में अंतरित नहीं किया जाएगा। वाणिज्य परियोजना लेखा में जमा अधिशेष नगरपालिका निधि के सामान्य लेखा में अंतरित नहीं किया जाएगा। अब आयो कि नगरपालिका क्या क्या उपयोग करेगी, वो है बजट, धारा सत्तासी, बजट तैयार करना। अब क्या उपयोग करना है, यानी बजट प्राकलन तैयार करना, नगरपालिका बजट प्राकलन तैयार करना, तैयार करना। अंधेरा हो गया, हो गया, कारो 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 तो कौन दिखू नहीं, लाइट गई, कोई बात नहीं। सीएमओ या मुख्य नगरपालिका अधिकारी जो है प्रत्येक कितनी तारीख को, पंद्रह जनवरी, नई साल आ गई अप्रैल, अप्रैल को पंद्रह जनवरी आगामी वित्तीय वर्ष को बजट पेश करेगी। वो ध्यान रखियो, पंद्रह जनवरी है, अप्रैल से मान ले कहीं तो वो नहीं है। अध्यक्ष जो है वो पंद्रह के बाद में तीस जनवरी बजट रखेगा। बजट तैयार हुआ, बजट रखेगा कितने तारीख को, इकतीस जनवरी को। कौन रखेगा, क्यों? क्योंकि नगर पालिका जो अधिकारी है, अधिकारी के बाद में बजट अधिकारी बनाएगा, सरकारी काम है, बन क्या बेरो है, कई तो अनपढ़ आ रहे बन के बेरो बजट तो थे पढ़िया लिखा जाए थे तैयार करिए अध्यक्ष ने देगा। और इकतीस ने बजट वो रखेगा कौन, नगर पालिका को अधिकारी, चेयरमैन, ठीक है। और नगर पालिका पंद्रह फरवरी से पहले बजट को, पंद्रह यानी बजट चाहिए तो चौदह फरवरी वैलेंटाइन डे चाहिए, एक दिन बाद में वो के काम है, चलो पंद्रह फरवरी से पहले बजट पारित करेगी। समझा के बात नहीं? पंद्रह इकतीस पाछी पंद्रह, पंद्रह इकतीस पाछी पंद्रह, कितना में सत्यासी। अब वो तो बजट की बात बताइए, लेकिन कुछ ऐसा है कि वहां राज्य सरकार की पूर्व अनुमोदन जरूरी है। जैसे मान लो कोई नया पद बनाना है, नए पद को सर्जन करना है या पद भरना है तो पहली अनुमति जरूरी है। कोई वाहन खरीदना है तो पहली अनुमति जरूरी है। कोई अचल संपत्ति खरीदनी, अचल चल अचल समझ गया, तो पहले मैं जिक्र कर चुका हूं, तो जरूरी है। प्राइवेट संस्था या व्यक्ति को दान करना या मन दान करना तो पहली अनुमति जरूरी है। आप ये मर्जी कौन कर सकते, क्योंकि लोग ये सेटिंग कराए करा लेगा, चेयरमैन सेटिंग कराए करा लेगा, तो वह को लिखो नगर पालिका का बजट प्राकलन तैयार करना। लिखो मुख्य नगर पालिका अधिकारी, लिखो मुख्य नगर पालिका अधिकारी, लिखो मुख्य नगर पालिका अधिकारी प्रत्येक वर्ष पंद्रह जनवरी से पहले आगामी वित्तीय वर्ष के लिए बजट तैयार करेगा, वर्ष के लिए बजट तैयार करेगा। ठीक है, लिखो अध्यक्ष इकतीस जनवरी से पहले बजट को नगरपालिका में रखेगा, पहले बजट को नगरपालिका में रखेगा। म्युनिसिपैलिटी लिखो नगरपालिका पंद्रह फरवरी से पहले बजट को पारित करेगी, नगरपालिका पंद्रह फरवरी से पहले बजट पारित करेगी, पारित करेगी। ठीक है, अब अगर आप देखो कि निम्नलिखित हेतु राज्य सरकार का पूर्व अनुमोदन आवश्यक है, तो ये मैं बोल देता हूं, आप स्टॉप करके वैसे लिख लेना चाहिए। नयो पद सर्जन करना है, पद भरना है तो पूर्व अनुमोदन जरूरी है। नया वाहन खरीदने या अचल संपत्ति खरीदने पूर्व अनुमोदन जरूरी है। और किसी प्राइवेट संस्था या व्यक्ति को अगर दान करना है, अनुदान करना है तो भी जरूरी है। कितने तक पहुंच गए? सत्यासी। अब आ जाओ बजट ने मंजूरी, धारा अट्ठासी।
मतलब वो वीडियो हो गया, लेकिन आज धारा कंप्लीट भी तो करा दी। नगर पालिका बजट को मंजूरी, यानी प्रत्येक वर्ष 15 फरवरी से पहले नगर पालिका बजट को मंजूरी दे दी की, यानी नगर पालिका बजट को मंजूरी, पालिका बजट को मंजूरी लिखो 15 फरवरी से पहले मंजूरी मिल जाएगी। बजट की जो एक कॉपी है वो निर्देशन स्थानीय निकाय के माध्यम से उसकी एक प्रति राज्य सरकार को प्रस्तुत होगी कि वो बजट है, ठीक है, कोई बात नहीं, साइन हो जाएगा। लास्ट फिर मैं रिपीट मारूंगा। अब बजट जो हो गयो बिम के परिवर्तन हो सके हो क्यों कौन सके, तो अपने बापूजी को ही राज है, करा नहीं परिवर्तन। धारा लास्ट एंड निवासी के कहे कि बजट अनुदान में परिवर्तन भी हो सके, कोई वित्तीय वर्ष में नगरपालिका बजट अनुदान में परिवर्तन कर सके, छोटा मोटा आगे पीछे कर सके, कोई बात नहीं, अनुदान बढ़ा सके, कम भी कर सके, अरे थान तो बड़ा दे दिया यार, थोड़ा कम करो, अरे अरे थे तो गरीब हो यार, थोड़ा ज्यादा बढ़ा दे, बस। लास्ट लिखो धारा निवासी बजट अनुदान को परिवर्तन करने की शक्ति, को परिवर्तन करने की शक्ति लिखो। नगरपालिका किसी वित्तीय वर्ष के दौरान, नगरपालिका किसी वित्तीय वर्ष के दौरान नगरपालिका के बजट के अनुदान में परिवर्तन कर सकती है, घटाया बढ़ा सकती है, कर सकती है। टाबरो हूं कर दियो पूरो। अध्याय पांच, पांच में वित्त, छिंतर से निवासी। सबसे पहले छिंतर स्वतंत्र अठंतर राज्य के बारे में। छिंतर में राज्य वित्त आयोग है, स्वतंत्र के अंदर क्रियान्वयन है, अठंतर में सहायता है। फिर नगरपालिका को अकाउंट है 79 में, बिंगो उपयोग क्या करना है 80 में, बजट प्रावधान के बाद ही उपयोग होगा इक्यासी, बयासी में कोई इमरजेंसी स्थिति है तो हो सकता है। तिरासी है सीमाओं से बाहर कुछ करना है तो इजाजत लेनी पड़ेगी, तिरासी है। फिर निधि को उपयोग का नियम है चौरासी, पिचासी में सारो रिकॉर्ड रखना है लेखाओं को। छियासी में अगर इन्ने भी ना हो गया, कई अकाउंट है पिसा इन्ने भी ना हो गया तो ऊपर नीचे कर सको इन्ने भी देश को। और फिर बजट पेश होएगो, बजट तैयार होएगो, बजट तैयार पंद्रह इकतीस और पंद्रह, बजट ने मंजूरी, बजट कम ज्यादा करियो जा सके निवासी। थैंक यू. कैसा समझ में आया बता देना।